नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है। सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए सामान्य ज्ञान बहुत ही बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि बिल्कुल ऐसे ही पूछे जाएंगे आपको, खास करके ग्रुप डी रेलवे में और अन्य प्रतियोगिता के लिए रिवाइज आपको जीके एंड जीएस करना चाहिए। तो आइए पहला प्रश्न को पढ़ रहे हैं, आप समझिए। निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर संवैधानिक आयोग है? गैर संवैधानिक आयोग है तो आप लोग याद रखिएगा, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। योजना आयोग जो है कि ये संविधान के द्वारा नहीं बनाया गया है और ये गैर संवैधानिक आयोग है योजना आयोग। और बाकी बात इधर जो आप देख रहे हैं तीनों ऑप्शन, जैसे कि निर्वाचन आयोग है ये संवैधानिक है, वित्त आयोग ये भी संवैधानिक है और संघ लोक सेवा आयोग ये भी संवैधानिक है। लेकिन योजना आयोग जो है कि ये क्या है, एक गैर संवैधानिक आयोग है। तो या आप लोग याद रखिएगा कि कौन सा योजना गैर संवैधानिक है, तो योजना आयोग एक गैर संवैधानिक है। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, मूल अधिकार को संविधान की आत्मा कहते हैं। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को जोखिम भरे काम पर न लगाना किस अधिकार के प्रति संरक्षण है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा शोषण के विरुद्ध। ऑप्शन नंबर ए सही है, शोषण के विरुद्ध। अगला प्रश्न है, चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री था। अगला प्रश्न है, चंगेज खान किस देश का निवासी था? चंगेज खान मंगोलिया के निवासी था। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, वायु दाब को किस यंत्र की सहायता से मापा जाता है? वायु दाब को किस यंत्र की सहायता से मापा जाता है? तो बैरोमीटर से मापा जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न, सात नंबर प्रश्न है, राज्यसभा धन विधायक को अधिकतम कितने समय तक रोक सकती है? राज्यसभा धन विधायक को अधिकतम कितने समय तक रोक सकती है? तो चौदह दिन तक रोक सकती है। ऑप्शन नंबर डी सही है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में चमकीला ग्रह कौन सा है? तो निम्नलिखित में से चमकीला ग्रह आपका शुक्र है, जो कि इसे सुबह का तारा और शाम का तारा भी कहा जाता है। और सबसे पहले यही तारा आपको सुबह शाम में दिखाई देगा और सुबह सबसे पीछे ही तारा दिखाई देगा, इसलिए इसे सुबह का तारा और शाम का तारा भी कहा जाता है। और सबसे चमकीला तारा है शुक्र। अगला प्रश्न है, यदि चंद्रमा पर बम विस्फोट हो तो उसकी आवाज़ पृथ्वी पर कितने समय बाद सुनाई देगी? तो इस प्रश्न का आप उत्तर देख रहे हैं, इनमें से कोई नहीं होगा, क्योंकि उसका आवाज़ ही नहीं बाहर आएगा, क्योंकि वहाँ पे आवाज़ लगभग में सुनाई देता ही नहीं। अगर आप चंद्रमा पर कुछ बोलिएगा तो दूसरा व्यक्ति सुन ही नहीं पाएगा, क्योंकि वहाँ वायुमंडल नहीं है। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, जल की कठोरता किसके कारण होती है? तो जल की कठोरता होती है C A H C O three two के कारण। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, विषुवत रेखा पर दिन होता है। विषुवत रेखा पर दिन होता है बारह घंटे का। ऑप्शन नंबर सी सही है। विषुवत रेखा पर दिन होता है बारह घंटे का। अगला प्रश्न है, नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन को शोषित करने वाला तत्व। नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन को शोषित करने वाला तत्व है कैडमियम। कैडमियम। अगला प्रश्न है आपका, किस महिला को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की माता कहा जाता है? किस महिला को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की माता कहा जाता है? तो मैडम भीकाजी कामा, मैडम भीकाजी कामा को भारतीय स्वतंत्रता की माता कहा जाता है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सभापति होते हैं। राज्यसभा के सभापति होते हैं उपराष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा के सभापति होते हैं। अगला प्रश्न है, पीतल एक मिश्र धातु है जबकि वायु एक मिश्रण है। पीतल एक मिश्र धातु है, वायु एक क्या है? गैसों में गैसों का मिश्रण। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग है डायबिटीज। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, सूर्य में नाभिकीय ईंधन है। सूर्य में नाभिकीय ईंधन है हाइड्रोजन। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, भारत में योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? भारत में योजना आयोग की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पचास इक्यावन में किया गया था। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ है? तो सैन फ्रांसिस्को गदर, गदर पार्टी का गदर पार्टी का स्थापना किया था लाला हरदयाल ने 1913 में। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही, इसका मुख्यालय सैन फ्रांसिस्को में था। अगला प्रश्न है, बीबी का मकबरा स्थित है, तो बीबी का मकबरा स्थित है औरंगाबाद में। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, बंगाल के पाल वंश का संस्थापक कौन था? बंगाल के पाल वंश का संस्थापक था गोपाल। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन स्तनधारी नहीं है? स्तनधारी नहीं है मगरमच्छ, मगरमच्छ स्तनधारी नहीं है। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ में कितने सदस्य होते हैं? हैं तो अभी एक सौ तिरानवे सदस्य है। ऑप्शन नंबर डी सही है, एक सौ तिरानवे। वेदों की संख्या है, वेदों की संख्या है चार। अगला प्रश्न है, का प्रयोग करके दूध में पानी की मिलावट की जांच की जा सकती है? लैक्टोमीटर का प्रयोग करके दूध में पानी की मिलावट को जांच की जा सकती है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, लैक्टोमीटर से। लैक्टोमीटर से क्या किया जा सकता है? दूध में कितना पानी है उसका जांच किया जा सकता है लैक्टोमीटर से। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे का अनुसंधान, डिजाइन और मानक संस्था आर एन डी विभाग किस स्थान पर स्थित है? तो लखनऊ में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, डिक्की डलमा संबंधित है। डिक्की डलमा संबंधित है पर्वतारोहण से। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विद्युत चुम्बकीय तारों में से किसकी तरंगदैर्ध्य अधिकतम होती है? तो अवरक्त किरणों की अधिकतम तरंगदैर्ध्य होती है। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने सर्वप्रथम अस्थायी सेना का निर्माण किया था? तो दिल्ली सल्तनत सुल्तान ने कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने अस्थायी सेना का निर्माण किया था। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो करो या मरो का नारा दिया, दिया था महात्मा गांधी ने 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के समय में। अगला प्रश्न है, भारत, भारत पर, भारत पर, भारत पर प्रथम बार आक्रमण करने वाला विदेशी कौन था? तो भारत पर प्रथम बार आक्रमण करने वाला विदेशी था सिकंदर महान। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था। स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, बंगाल विभाजन विरोध आंदोलन के समय।
अगला प्रश्न है, हंसने वाली गैस रसायन रसायन शास्त्र की भाषा में जानी जाती है N two O N two O N two O हंसने वाली गैस है। अगला प्रश्न है, बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? तो टंगस्टन का बना होता है, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, जब बाबर ने पहली बार भारत पर आक्रमण किया था तो उस समय दिल्ली सल्तनत के तख्त पर कौन विराजमान था? तो इब्राहिम लोदी। जब बाबर ने भारत पर आक्रमण किया था तो उसमें कौन था? इब्राहिम लोदी था, दिल्ली का राजा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस अधिकारी की नियुक्ति प्रधानमंत्री की राय पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी। प्रश्न के बार फिर से समझिए, निम्नलिखित में से किस अधिकारी किस अधिकारी की नियुक्ति प्रधानमंत्री की राय पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश बिल्कुल सही है, संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष बिल्कुल सही है, राज्य के राज्यपाल बिल्कुल सही है, उपयुक्त सभी, तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, उपयुक्त सभी को। अगला प्रश्न है, सेबी किसका प्रतीक है? सेबी किसका प्रतीक है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका securities and exchange board of India, option number C सही है। अगला प्रश्न है आपका, केंद्रीय मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायित्व होती है? केंद्रीय मंत्री परिषद किसके द्वारा उत्तरदायित्व होती है? तो लोकसभा के द्वारा उत्तरदायित्व होती है केंद्रीय मंत्री, ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन कौन सा रंग प्राथमिक रंग की श्रेणी में आता है? निम्नलिखित में से कौन कौन सा रंग प्राथमिक रंग की श्रेणी में आता है? तो नीला, हरा एवं लाल, ये तीनों प्राथमिक रंग है, लाल, नीला, हरा। अगला प्रश्न है आपका, दूध की सॉरी प्रश्न आपका, भारत की राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। भारत की राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा भारत की आय किसके द्वारा ज्ञात की जाती है? केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन द्वारा। अगला प्रश्न है, ऊंचाई पर खाना देर से क्यों बनता है? ऊंचाई पर खाना देर से क्यों बनता है? तो वायुमंडलीय दाब घटक दाब घट जाता है, वायुमंडलीय दाब घट जाता है, इसलिए ऊंचाई पर खाना जल्दी नहीं बनता है। अगला प्रश्न है, सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया था? सूक्ष्मदर्शी सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किया था जेड जॉनसन ने। जेड जॉनसन ने सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किया था। अगला प्रश्न है, रौलेट एक्ट कब पारित हुआ था? रौलेट एक्ट कब पारित हुआ था? तो 1919 में रौलेट एक्ट पारित हुआ था। अगला प्रश्न है आपका, मानव शरीर में कौन सा पदार्थ ऊर्जा का मुख्य स्रोत होता है? मानव शरीर में कौन सा पदार्थ ऊर्जा का मुख्य स्रोत होता है? तो carbohydrate, carbohydrate. Option number D सही है। अगला प्रश्न है, सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है। सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है प्रोटीन। प्रोटीन सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ है। अगला प्रश्न है, हरित क्रांति का प्रारंभ किस वर्ष किया गया था या हुआ था? तो ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में, उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में। किस राज्य की सीमा रेखा, किस राज्य की सीमा रेखा पाकिस्तान के साथ सर्वाधिक लंबी है? किस राज्य की सीमा रेखा पाकिस्तान के साथ सर्वाधिक लंबी है? तो राजस्थान। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। राजस्थान का सीमा रेखा पाकिस्तान के साथ सर्वाधिक सटा हुआ है। साबुन को जल में घुलने पर जल के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो घट जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया था? तो डीएनए का डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किया था वाटसन एवं क्रिक ने। वाटसन एवं क्रिक ने। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, भारत में काजू उत्पादन में मुख्य राज्य है। भारत में काजू उत्पादन में मुख्य राज्य है केरल।